Hello students, welcome back to Hindi Mirror channel. सभी स्टूडेंट्स का हिंदी मिरर पर फिर से स्वागत है। अभी जो कंटेंट लेकर आए हैं बीए थर्ड ईयर के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए लेकर आए हैं। और यहाँ पर आपको बता दें, हम PREVIOUS QUESTION PAPER अपलोड कर रहे हैं सभी के, चाहे बीए थर्ड ईयर हो, चाहे एमए का फोर्थ सेम हो, सेकंड सेम हो, या फिर बीए का सेकंड सेम हो। काफ़ी स्टूडेंट्स की क्वेरी जा रही है कि जो श्रीदेव सुमन के स्टूडेंट्स हैं बीए फोर्थ सेम के, तो का हमसे कनेक्टेड हैं फर्स्ट सेम से ही, तो हर बार वो क्वेरीज भेजते हैं कि मैडम जो है फोर्थ सेम फर्स्ट सेम की जो है आप PREVIOUS QUESTION PAPER अपलोड कर दीजिए। तो सभी स्टूडेंट्स को मुझे बार बार बताना पड़ता है कि आपका जो सेमेस्टर शुरू हुआ है एनईपी के अकॉर्डिंग शुरू हुआ है और ये फर्स्ट सेमेस्टर ही है जो अभी स्टार्ट हुआ है। तो आप फर्स्ट सेमेस्टर से ये चीज़ जो है फोकस करते आ रहे हैं या फिर कहना चाहिए कि झेलते आ रहे हैं कि आपके PREVIOUS QUESTION PAPER नहीं है। लेकिन फिर भी मैं कोशिश करती हूँ कि कहीं से आपके मिलते जुलते क्वेश्चन पेपर मिल जाएं जिससे आपकी हेल्प हो सके। तो अभी मैं कोशिश करूँगी कि आपके पास अदर यूनिवर्सिटी से जो आपके सब्जेक्ट से मैच करते हों वो पेपर मैं अपलोड करने की कोशिश करूँगी। तब तक आपको बने रहना है हिंदी मिरर के साथ, सेकंड सेम, फोर्थ सेम और थर्ड ईयर के स्टूडेंट्स। थर्ड ईयर के स्टूडेंट्स का अब लास्ट ईयर है, तो फिर भी वो कनेक्टेड रहें हिंदी मिरर से। तो चलिए लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए। और यहाँ पर आपको बता दें, अभी जो हम क्वेश्चन पेपर लेकर आए हैं थर्ड ईयर का, DRAWING AND PAINTING का लेकर आए हैं और पेपर फर्स्ट है। एग्जामिनेशन जो आपके 2023 में हुए थे, देख लीजिए। ओरिजिनल पेपर आपको यहाँ पर मिलते हैं, ऐसा नहीं किसी और यूनिवर्सिटी का, जब किसी अदर यूनिवर्सिटी का होगा तो उसके बारे में भी आपको बता दिया जाएगा, आपकी हेल्प के लिए वो पेपर दिया जाएगा अगर आपकी यूनिवर्सिटी का नहीं है तो। जो अब जैसे एनईपी के अभी हो रहे हैं, फर्स्ट चांस हो रहे हैं, तो उसमें जो है हमें अदर से ही उठाने पड़ेंगे, लेकिन उससे पहले आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। अब यहाँ पेपर का जो नाम है देख सकते हैं आप, philosophy of arts and modern India. यहाँ पर देखना है सेवेंटी फाइव का ये जो है पेपर आता है थर्ड ईयर का, क्योंकि ये प्रैक्टिकल बेस्ड सब्जेक्ट है तो बाकी नंबर का यहाँ पर प्रैक्टिकल होता है। शुरू में ही इन्होंने कह दिया है ऑल सेक्शन आर कंपलसरी, सभी खंड अनिवार्य हैं। सेक्शन ए में देख लेते हैं ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस थे, यानी कि वस्तुनिष्ठ प्रश्न। वस्तुनिष्ठ प्रश्न में ऑल क्वेश्चन आर कंपलसरी होते हैं, सभी प्रश्न अनिवार्य होते हैं। तो यहाँ पर बताना है whose famous painting is Kali. Kali किसकी प्रसिद्ध कृति है? यहाँ पर के के हैबर या फिर तैयब मेहता या फिर एम एफ हुसैन। नेक्स्ट है which place the Shilpi Chakra Shilpi Chakra was associated with. Shilpi Chakra किस स्थान से संबंधित रहा है? यहाँ पर दिल्ली या फिर बॉम्बे या फिर कैलकाटा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर बताना है which artist is not a member of Calcutta group. देख लेते हैं ऑप्शन इसके यहाँ पर प्रदोष दास गुप्ता या फिर गोपाल घोष या फिर सतीश गुजराल। कौन सा चित्रकार कलकत्ता ग्रुप का नहीं है? नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका who painted the famous painting Sati. Sati शीर्षक चित्र किसने बनाया था? नंदलाल बोस ने, राजा रवि वर्मा ने या फिर अमृता शेरगिल ने। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका which artist was not member of group 1890। कौन सा चित्रकार ग्रुप 1890 का सदस्य नहीं था? तो इसमें दिखाना है या आपको बताना है हिम्मत शाह या फिर ज्योति भट्ट या फिर शैलेंद्र डे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका G R Santosh is famous for which type of art. G R Santosh किस कला के लिए प्रसिद्ध हैं? लोककला, तांत्रिक कला या फिर तेल चित्रण। फिर है सेवन क्वेश्चन आपका बांकुड़ा जिले में किस कलाकार का जन्म हुआ? नंदलाल बोस, यामिनी राय, असित कुमार हल्दर। नेक्स्ट क्वेश्चन अमृता शेरगिल मुख्य रूप से किस कलाकार से प्रेरित थीं? पॉल गोंगा, रे, रेम्ब्रा या फिर बॉक्से। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ब्रॉक्से। भारतीय शिल्प षडंग पुस्तक के लेखक हैं नंदलाल बोस या फिर रविंद्रनाथ टैगोर या फिर गगनेंद्र नाथ टैगोर। चलते हैं आपके जो हैं क्वेश्चंस पर। यहाँ पर लास्ट क्वेश्चन टेन है आपका, कलकत्ता ग्रुप की स्थापना में किस कलाकार की मुख्य भूमिका रही थी? हेमंत मिश्र, प्रदोष दास गुप्ता, परितोष सेन। फिर सेक्शन बी पर आ चुके हैं। यहाँ पर जो है शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है और इन्होंने कहा है अटेम्प्ट एनी फोर क्वेश्चन और ईच क्वेश्चन कैरीज फाइव मार्क्स। किन्हीं चार प्रश्नों के उत्तर देने हैं, प्रत्येक प्रश्न पाँच अंक का होगा। अब यहाँ पर हमने देखना है कि पहला क्वेश्चन क्या जा रहा है। पहला क्वेश्चन जा रहा है आपका अमृता शेरगिल की चित्रकला का वर्णन कीजिए। सेकंड क्वेश्चन है यामिनी राय की चित्रकला पर लोक तत्व के प्रभाव को समझाइए, सौंदर्य क्या है, एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। फिर है भारतीय चित्रकला के छह अंक षडांग क्या क्या हैं। कंपनी स्कूल पर एक लेख लिखना है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि लास्ट क्वेश्चन दिल्ली शिल्प चक्र पर एक लिख लिखना है। क्या है दिल्ली शिल्प चक्र? नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सेक्शन सी से। सेक्शन सी में लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है। Attempt any three question, each question carries fifteen marks.
इसके बाद किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। प्रत्येक प्रश्न फिफ्टीन अंकों का है। Write about the work of M F Husain in the perspective of progression artist group. यहाँ पर बताना है प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप के परिप्रेक्ष्य में एम एफ हुसैन के कार्यों पर प्रकाश आपको डालना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका write about the Bengal school and its main artist. Bengal शैली तथा उसके प्रमुख चितारों चित्रकारों के विषय में लिखना था। नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका यहाँ पर write the essay on the painting style of Abanindranath Tagore. तो अवनींद्रनाथ टैगोर की जो कला शैली है उस पर एक आपको ऐसे लिखना था। नेक्स्ट क्वेश्चन था what is the Kalighat art style, describe it. Kalighat चित्रशैली क्या है, विस्तार से बताना था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिल्ली शिल्पी चक्र के प्रमुख चित्रकारों की चित्रकला के बारे में विस्तार से लिखिए। आपने एक चीज़ नोटिस की कि आपके जो एमसीक्यूज़ बने हैं वहीं से ज़्यादातर आपके क्वेश्चन, शॉर्ट क्वेश्चन और लॉन्ग क्वेश्चन उठाए गए हैं। तो कोशिश कीजिएगा कि अपने जितने भी टॉपिक हैं उनको अच्छे से तैयार करने की। अब यहाँ पर लास्ट क्वेश्चन आपका सिक्स क्वेश्चन है, राजा रवि वर्मा के चित्रों पर एक निबंध लिखना है। तो जितने भी क्वेश्चन हैं, राजा रवि वर्मा, दिल्ली शिल्पी चक्र, कालीघाट चित्रशैली, यहीं से आपके शॉर्ट क्वेश्चन भी बने हैं। काफ़ी स्टूडेंट शॉर्ट क्वेश्चन को अलग से तैयार करते हैं और मेरा मानना है कि अगर आपने लॉन्ग क्वेश्चन तैयार कर लिए हैं, टॉपिक अच्छे से पढ़ लिए हैं, तो आपके शॉर्ट क्वेश्चन भी वहीं से निकल आते हैं और आपके जो एमसीक्यूज है वो भी वहीं से आ जाते हैं। तो कोशिश कीजिएगा कि लॉन्ग जो है क्वेश्चंस तैयार करें और उसमें से ही सारा पैटर्न निकल आएगा। तो बने रहना है हिंदी मिरर के साथ। अब एक लाइक कर दीजिए, लाइक के साथ साथ शेयर ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि previous question paper Hindi mirror ही आपको प्रोवाइड कराता है और आप शेयर करेंगे तो ये वीडियो उस स्टूडेंट तक पहुंच जाएगी जिसको इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।